नमस्कार, मैं हूं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। राज्य में 24 MLC व एक विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव हुए स्थगित। PMCH में oxygen प्लांट हुआ शुरू। रेलवे ने 30 June तक कई ट्रेनों को किया रद्द। सूबे में lockdown के असर से Patna और Gaya में Corona केस में दिखी गिरावट। Bihar के लिए केंद्र सरकार ने बढ़ाया Remedesvir injection का कोटा। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। राज्य में 24 MLC व एक विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव हुए स्थगित। सूबे Bihar में बढ़ते Corona संक्रमण की वजह से जहां एक तरफ इस साल होने वाले पंचायत चुनाव को अगले आदेश तक के लिए टाल दिया गया है, वहीं अब इस बीच चुनाव आयोग ने उपचुनाव को भी स्थगित कर दिया है। इस क्रम में आयोग ने Bihar के मुंगेर के तारापुर विधानसभा सीट पर के लिए विधायक के चुनाव को टाल दिया है। आपको बताते चले कि तारापुर से विधायक रहे मेवालाल चौधरी का Corona से निधन हो जाने के बाद से ही यह सीट खाली पड़ी है, जिन पर नियम के तहत छह महीने के भीतर ही चुनाव करवाना अनिवार्य है। वहीं राज्य में स्थानीय प्राधिकार के तहत आने वाले 24 विधान पार्षद की सीटें भी 17 जुलाई के बाद खाली हो जाएंगी, जिस पर भी चुनाव होने पर संकट खड़ा हो गया है। अब स्थितियों के सामान्य होने के बाद ही आयोग चुनाव की घोषणा करेगा। Bihar के लिए केंद्र सरकार ने बढ़ाया Remedesvir injection का कोटा। रेमडेसिविर की कालाबाजारी और कमी के बीच एक अच्छी खबर Bihar के लिए आई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने 21 अप्रैल से 9 मई तक Bihar को मिलने वाली Remedesvir injection का कोटा बढ़ाकर अब 21 अप्रैल से 16 मई तक के लिए कर दिया है। इसके साथ ही इस दौरान कुल एक लाख पचास हजार इंजेक्शन का कोटा निर्धारित किया गया है। बताते चले कि इसके पूर्व सतासी हजार आठ सौ रेमडेसिविर का केंद्र ने कोटा तय किया था। इसके अलावा oxygen प्लांट को भी लेकर एक खुशखबरी है। इसके तहत केंद्र सरकार ने राज्य के 15 जगहों पर ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी है। इस संबंध में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने शुक्रवार को बयान जारी कर कहा कि केंद्र द्वारा राज्य के 15 स्थानों डेहरी ऑनसोन, महुआ, नरकटियागंज, रजौली, जयनगर, सिमरी बख्तियारपुर, महाराजगंज, मसौढ़ी, पटौरी, डुमराव, जगदीशपुर, फारबिसगंज, बलिया, बनमनखी, कहलगांव में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। साथ ही राज्य के सभी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल को जल्द oxygen प्लांट लगाने का निर्देश भी दिया गया है। सूबे में lockdown के असर से Patna और Gaya में Corona केस में दिखी गिरावट। राज्य सरकार द्वारा Corona वायरस के चेन को तोड़ने के लिए संपूर्ण बंदी का थोड़ा असर अब दिखने लगा है। तीन दिनों बाद ताजा आंकड़ों में गिरावट दर्ज की गई है। इसके तहत बीते दिन के बीते 24 घंटे में कुल तेरह हजार चार सौ छियासठ मामले पाए गए हैं। वहीं इस दौरान रिकवरी रेट में भी कुछ सुधार हुआ है। इस दौरान सबसे अधिक संक्रमितों की संख्या वाले जिले Patna और Gaya से थोड़ी राहत भरी खबर है। Patna से कुल शुक्रवार को दो हजार चार सौ दस पॉजिटिव मिले हैं, जबकि गुरुवार को Patna से तीन हजार छह सौ पैंसठ पॉजिटिव मिले थे। वहीं Gaya से भी ताजा आंकड़ों के मुताबिक 517 संक्रमित मिले, जबकि गुरुवार को Gaya से सात सौ बावन पॉजिटिव मिले थे। इसके अलावा बेगूसराय से चार सौ अठासी, भागलपुर से पाँच सौ बारह, मुंगेर से छह सौ तीन, मुजफ्फरपुर से छह सौ तीस, नालंदा से पाँच सौ अड़तालीस, पूर्णिया से चार सौ उनसठ।
सारण से पाँच सौ नौ, सुपौल से पाँच सौ तेरह, वैशाली से पाँच सौ नौ और पश्चिम चंपारण से पाँच सौ सैंतीस संक्रमितों की पुष्टि हुई है। वहीं अभी स्थिति सुधरी नहीं है क्योंकि राज्य के सभी जिलों से ही लगभग रोज ही Corona केस आ रहे हैं। रेलवे ने 30 जून तक कई ट्रेनों को किया रद्द। देश भर में Corona के केस सभी राज्यों में फैल चुके हैं। इससे रेल यात्रा करने वाले यात्रियों के बीच भी भारी कमी आई है। इसके तहत अब भारतीय रेलवे ने भी यात्रियों की संख्या में कमी को देखते हुए 10 मई तक कैंसिल सभी ट्रेनों को आगे 30 जून तक के लिए रद्द कर दिया है। इस संबंध में रेलवे ने ट्वीट कर इन ट्रेनों की लिस्ट को भी जारी किया है। साथ ही मध्य रेलवे ने भी छब्बीस जोड़ी ट्रेनों को रद्द कर दिया है। रेलवे ने यह फैसला Corona की दूसरी लहर के कारण कई राज्यों व शहरों में लगे प्रतिबंध के चलते लिया है। वहीं लंबे रूट की ट्रेनों को भी कैंसिल कर दिया है। इसके अलावा पश्चिम रेलवे ने भी आठ जोड़ी ट्रेनों को अगली सूचना तक के लिए रद्द कर दिया है। रद्द की गई ये आठ जोड़ी ट्रेनें राजस्थान, गुजरात और नई दिल्ली के बीच चलती हैं। PMCH में oxygen प्लांट हुआ शुरू। Patna के PMCH में अब ऑक्सीजन की कमी जैसी कोई भी शिकायत नहीं रहेगी क्योंकि यहां oxygen प्लांट की शुरुआत कर दी गई है। आपको बता दें कि PMCH में राज्य के अन्य जिलों से भी मरीज इलाज के लिए आते हैं, जिससे यहां oxygen प्लांट लग जाने से अब Corona मरीजों के इलाज में काफी सहूलियत होगी। बीते दिन हॉस्पिटल के अधीक्षक I S Thakur ने इस नए प्लांट का शुभारंभ करते हुए कहा कि यहां आने वाले कुछ महीनों में हर दिन 2000 से 2500 सिलेंडर भरे जा सकेंगे। हालांकि इस दौरान उन्होंने यह भी बताया कि अभी जो प्लांट शुरू किए गए हैं उसमें सिर्फ 50 सिलेंडर हर दिन भरने की क्षमता है, जिसके तहत इमरजेंसी के हालात में अब PMCH को दूसरे oxygen प्लांट पर आश्रित नहीं रहना पड़ेगा। इसके साथ ही जल्द ही PMCH में लिक्विड oxygen प्लांट भी चालू हो जाने की भी बात कही गई। Corona positive होने पर रेलवे कर्मियों को मिलेगी 30 दिनों की छुट्टियां। Corona की दूसरी लहर में यात्रियों के लिए ट्रेन सेवा लगातार जारी रही है। वहीं इस दौरान रेलवे कर्मी भी खुद की परवाह किए बगैर अपनी ड्यूटी निभाते नजर आए हैं। तो वहीं कई रेल कर्मी भी इस दौरान संक्रमित हुए हैं। इस बीच उन्हें राहत देने के उद्देश्य से पूर्व मध्य रेलवे के महाप्रबंधक के निर्देश पर मुख्य कार्मिक अधिकारी हाजीपुर सुरेश चंद्र श्रीवास्तव ने गुरुवार को एक पत्र जारी किया है। इसके तहत ई सी आर के यू के महामंत्री एस एन पी श्रीवास्तव ने बताया कि संगठन की पहल पर रेल कर्मियों को राहत मिली है। ई सी आर के यू के रेल प्रशासन के समक्ष मांग रखी थी, जिसके बाद अब संक्रमित रेलकर्मियों के क्वारंटीन अवधि के लिए विशेष आकस्मिक अवकाश स्वीकृत किया जाएगा। इसके तहत एक अप्रैल 2021 के बाद से Corona positive पाए जाने पर रेलकर्मियों को अब 30 दिनों का विशेष आकस्मिक अवकाश दिया जाएगा। Corona के साथ ही बाढ़ और सूखे से निपटने के लिए Bihar सरकार करेगी तैयारी। Bihar की जनता Corona महामारी से बेहाल है, तो वहीं सरकार भी इससे निपटने के लिए दिन रात जुटी हुई है। वहीं राज्य में हर साल अपना कहर बरपाने वाले बाढ़ और सुखाड़ के दिन भी अब दूर नहीं है। इससे होने वाली परेशानियों के मद्देनजर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने कैबिनेट के साथ अलर्ट मोड पर हैं और तैयारी में जुट गए हैं। इसके तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से संबंधित पदाधिकारियों को, राज्य के विधायकों और विधान पार्षदों से उनके क्षेत्रों के संबंध में जल्द से जल्द सुझाव लेने का निर्देश दिया है, जिसके बाद उन सुझावों के तहत ही वहां तैयारियां पूरी की जाएगी। इसके साथ ही हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी बाढ़ एवं सुखाड़ की संभावना को देखते हुए उन्होंने सड़कों की मरम्मती, नाव की स्थिति सहित सभी तैयारियों को पूरी रखने की बात कही है। वहीं बाढ़ राहत कार्यों में जिन जिन पदाधिकारियों, कर्मचारियों, जीविका दीदियों का सहयोग लिया जाएगा, उनका टीकाकरण करवाने की भी बात कही। मुख्यमंत्री ने कहा कि Corona संक्रमण में लोगों का बचाव ही प्राथमिकता है। इस विषम परिस्थिति में सबको मिलजुल कर काम करना है। मनमानी करने वाले एम्बुलेंस और अस्पतालों पर पुलिस ने दर्ज किया FIR. Bihar सरकार द्वारा एम्बुलेंस किराए और इलाज की कीमतों को तय किए जाने के बाद भी मनमाना दाम वसूलने से लोग बाज नहीं आ रहे हैं। इसी क्रम में दो प्राइवेट एम्बुलेंस और तीन हॉस्पिटल के खिलाफ कई लोगों की शिकायतों के बाद Bihar पुलिस ने कड़ी कार्रवाई की है। Patna के इन तीन प्राइवेट हॉस्पिटलों, सैमफोर्ड हॉस्पिटल, सारांश हॉस्पिटल और इमरजेंसी हॉस्पिटल को इलाज के लिए आवश्यकता से ज्यादा रुपये वसूलने के चलते नोटिस जारी किया गया है, जिसमें से एक तो नॉन कोविड हॉस्पिटल है जो Corona संक्रमित मरीजों का इलाज कर अधिक रुपये भी वसूल रहा है। Patna से बेगूसराय के लिए प्राइवेट एम्बुलेंस से सोलह हजार रुपये की मांग करने वहीं दूसरी तरफ Patna से बेगूसराय के लिए प्राइवेट एम्बुलेंस से सोलह हजार रुपये की मांग करने व एक दूसरे मामले में Corona संक्रमित मरीज को प्राइवेट एम्बुलेंस से Patna से मधुबनी जाने के लिए ड्राइवर ने पच्चीस हजार रुपये की मांग करने पर जिला प्रशासन द्वारा जारी किए गए नंबर पर शिकायत की गई थी, जिसके बाद पुलिस टीम ने जांच शुरू करके मामला सही पाए जाने के बाद दोनों ही चालकों पर FIR दर्ज कर लिया। High court ने Corona मामले में कई सवालों के साथ सरकार को किया तलब। राज्य में स्वास्थ्य व्यवस्था सहित कई मुद्दों पर Patna High Court द्वारा जनहित याचिकाओं पर सुनवाई की जा रही है। इसके तहत शुक्रवार को न्यायमूर्ति शिवाजी पांडे के कार्यकाल का अंतिम कार्य दिवस होने के कारण मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल के अनुरोध पर सभी सुनवाई न्यायमूर्ति शिवाजी पांडे ने ही की। न्यायमूर्ति पांडे ने अपने कार्यकाल का अंतिम केस के रूप में सुनवाई करते हुए राज्य सरकार से कई सवाल किए। उन्होंने पूछा कि होम आइसोलेशन में रह रहे गंभीर मरीजों को जरूरत पड़ने पर ऑक्सीजन सिलेंडर कैसे पहुंचाया जाएगा। वहीं सूबे में 18 से 45 वर्ष के लोगों को कब से कोविड का टीका लगाना शुरू होगा, इसके बारे में भी सरकार से जवाब तलब किया गया। वहीं इस मामले पर अगली सुनवाई सोमवार को सुबह साढ़े दस बजे होगी। जमानत मिलने के बाद Lalu Yadav की सक्रियता पर सत्ता पक्ष ने उठाए सवाल। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को चारा घोटाले के मामले में जमानत मिलने के बाद जेल से रिहाई होते ही उनकी राजनीतिक सक्रियता काफी बढ़ गई है। एक तरफ Lalu Yadav लगातार Bihar सरकार को ट्वीट के जरिए निशाने पर ले रहे हैं, वहीं अब आने वाले कुछ दिनों में राजद विधायकों और नेताओं के साथ वे वर्चुअल बैठक भी करने जा रहे हैं। वहीं उनके अस्पताल से निकलने पर Bihar में सत्ता पक्ष के मुख्य दल भाजपा और जदयू के नेताओं ने अपने अपने अंदाज में सवाल खड़े कर रहे हैं। इस संबंध में भाजपा के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी, जदयू के विधान पार्षद संजय सिंह, पूर्व सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री नीरज कुमार लालू की राजनीतिक सक्रियता बढ़ने पर बयान दे चुके हैं। वहीं भाजपा के सुशील मोदी ने इस पर कहा कि राजद को अब शायद लालू की गंभीर बीमारियों की चिंता नहीं है। वहीं जदयू के वरिष्ठ नेता नीरज कुमार ने ट्विटर पर कविता लिखकर जमानत पर छूटे लालू के सक्रिय होने पर तंज कसा है।
Remedesvir वितरण पर जाप प्रमुख ने लगाई गंभीर आरोप। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव राज्य में स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर लगातार सूबे की सरकार को घेर रहे हैं। वहीं व्यवस्था में कमी को लेकर भी कई गंभीर आरोप भी नीतीश कुमार पर लगाते दिख रहे हैं। इस क्रम में एक तरफ वह अस्पतालों से लेकर शमशान घाटों तक निरीक्षण के लिए खुद मोर्चा संभाले हुए हैं। वहीं अब पप्पू यादव का एक गंभीर बयान सरकार के खिलाफ आया है। इसके तहत एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूर्व सांसद पप्पू यादव ने रेमडेसिविर दवा के वितरण में गड़बड़ी को लेकर हमला बोला है। गुरुवार को Patna में रेमडेसिविर दवा की कालाबाजारी को लेकर एक प्राइवेट अस्पताल के निदेशक को गिरफ्तारी पर उन्होंने सरकार से सवाल करते हुए कहा कि इन अस्पतालों को इतनी दवा कैसे मुहैया कराई गई, क्या दुकानों में तैनात किए गए मजिस्ट्रेट, वेंडर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की इसमें मिलीभगत है। वहीं उन्होंने सरकार को दवा की कालाबाजारी को रोकने के लिए खुला चैलेंज भी किया। इसके साथ ही राजस्थान, मुंबई और आंध्र प्रदेश सरकार की तर्ज पर ही Bihar के मरीजों को सुविधाएं देने की भी बात कही। Tejashwi Yadav ने सरकार पर मढ़ा लोगों के ध्यान भटकाने का आरोप। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने Bihar की नीतीश सरकार पर वर्तमान में चल रहे कई मुद्दों से लोगों के ध्यान भटकाने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि राज्य में स्वास्थ्य व्यवस्था में कमी होने के कारण बड़ी संख्या में मरीजों की जान जा रही है और सरकार उस आंकड़े को छिपाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार बीस से तीस गुना कम करके संक्रमण और मृत्यु के आंकड़े को लोगों के सामने रख रही है, मगर लोगों को सब सच्चाई का पता है। नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि राज्य सरकार के पास ना तो दिल है, न दिमाग, न लगन और न ही संवेदना है। वहीं भाजपा और जदयू द्वारा बयानबाजी को निशाने पर लेते हुए तेजस्वी ने कहा कि मुख्यमंत्री के ही इशारे पर दोनों दल के नेता एक दूसरे पर छींटाकशी कर रहे हैं, मगर इन नेताओं को बेड, डॉक्टर, स्वास्थ्यकर्मियों, ऑक्सीजन, दवा, वैक्सीन, वेंटिलेटर व इलाज की कमी से मर रहे लाखों लोगों की कोई परवाह नहीं है। IPL की मेजबानी के लिए पड़ोसी देश श्रीलंका ने रखा प्रस्ताव। IPL 2021 के सीजन के कई खिलाड़ियों के Corona से संक्रमित होने के बाद बीसीसीआई ने भारत में टूर्नामेंट के सभी मैचों को अगले आदेश तक के लिए टाल दिया है, जिसके बाद से अब इस टूर्नामेंट के बचे हुए इकतीस मैचों की मेजबान के लिए बीसीसीआई सही विकल्प को तलाशने में जुटा है। वहीं IPL चौदह की मेजबानी के लिए विदेशों से भी प्रस्ताव मिल रहे हैं। इस क्रम में इंग्लैंड की काउंटियों के बाद अब पड़ोसी देश श्रीलंका क्रिकेट ने भी IPL चौदह के बचे हुए मैचों को अपने देश में आयोजित करने के लिए बीसीसीआई के सामने प्रस्ताव रखा है। इसके तहत श्रीलंकाई बोर्ड को IPL चौदह से आर्थिक फायदे की उम्मीद है। बता दें कि Corona के कारण पिछले वर्ष भी श्रीलंकाई क्रिकेट बोर्ड ने IPL के आयोजन की अपने देश में करवाने की इच्छा व्यक्त की थी, लेकिन बीसीसीआई ने इसके लिए यूएई को चुन लिया था। देश भर में पहली बार Corona से 4000 से ज्यादा लोगों की गई जान। देश भर में Corona वेव आक्रामक बन चुका है। बीते 24 घंटे में लगातार चौथी बार ऐसा हुआ है जहां 4 लाख के पार मामले दर्ज हुए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में Corona के चार लाख एक हजार अठहत्तर नए मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं उस दौरान एक दिन में पहली बार मौत का आंकड़ा चार हजार के पार चला गया है। इसके तहत चार हजार एक सौ सतासी मरीजों की जान चली गई है। वहीं इस दौरान कुल तीन लाख अठारह हजार छह सौ नौ लोग Corona से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद कुल एक्टिव केस देश में सैंतीस लाख तेईस हजार चार सौ छियालीस हो गए हैं। वहीं अगर हम बात अपने Bihar की करें तो Bihar में बीते दिन के बीते 24 घंटे में कुल तेरह हजार चार सौ छियासठ नए Corona केस आए हैं। वहीं इस दौरान कुल तेरह हजार चार सौ नवासी लोग ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद Bihar में Corona के एक्टिव केसों की संख्या कुल एक लाख पंद्रह हजार छियासठ हो चुकी है। वहीं रिकवरी रेट बढ़कर उनासी दशमलव एक छह फीसदी हो चुका है।
तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आपके जिला अस्पतालों में स्वास्थ्य सुविधा की स्थिति पर्याप्त है या नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।